हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं जिससे आप अपना कर अपने पशु को साल भर बीमारी से फ्री रखेंगे। उसको पूरे साल में बीमारी छू भी नहीं सकती और पशु की इम्यून सिस्टम इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि आप बात ही मत पूछिएगा। तो चलिए हम जानते हैं उस औषधि के बारे में। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं सामने नीम का पेड़ है और अभी चल रहा है चैत्र मास, और चैत्र मास के अंदर नीम के पेड़ में ऐसे फूल आते हैं और पत्ते और फूलों का चैत्र मास में इतना बड़ा महत्व है कि आप बात ही मत पूछो। इससे खिलाने से पशुओं की इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रांग होती है। आपको ज़्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। आपको नीम के पत्ते और उसके फूल दोनों साथ में ही तोड़ लेने हैं और इस तरह अपने पशु को खिला देना है। इससे इम्यून सिस्टम तो स्ट्रांग होंगी ही, साथ में पशुओं को कोई बुखार आता होगा तो बुखार भी चला जाएगा और उसका खून भी एकदम शुद्ध हो जाएगा। पशु को कोई भी चर्म रोग होगा वो भी नीम खिलाने से चला जाएगा। और चैत्र मास में हमें इसे 10 से 15 दिन कम से कम खिलाना है। जो खाली पशु है उसको आप 400 से 500 ग्राम डेली दे सकते हैं सुबह के टाइम। और जो गाभिन है तीन महीने तीन महीने से ऊपर की, उसे भी आप इतनी मात्रा दे सकते हैं। और एक से तीन महीने की जो गाभिन गाय है उसे आप महीने में सिर्फ तीन से चार ही बार 200 से 300 ग्राम ही खिला सकते हैं। अब इसके दूसरे फ़ायदों की बात करें तो पेट के सारे कृमि होते हैं वो नीम खिलाने से सभी के सभी ख़त्म हो जाएंगे और पशु दाना चारा जो भी खाएगा वो उसे सही से लगेगा। और जो पशु खाने में आनाकानी करे और खाए ना, उससे को आप सुबह के टाइम जूस करके नाल के द्वारा दे सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। हमारे वीडियो पसंद आए तो उससे को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।